Hello students, welcome to the Abhimanyu IAS. So Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है और मैं आशा करता हूं कि आपकी प्रिपरेशंस बहुत ही बढ़िया ढंग से चल रही होंगी। क्लियर? तो शुरू करें हम लोग Target IAS 2021 के सेशन में। जैसा कि आप सभी लोग मेरे साथ काफ़ी समय से जुड़े हुए हैं, बस आप लोग इसी तरीके से जुड़े रहें मेरे साथ और हम लोग यहाँ पे Current affairs को बहुत ही बढ़िया ढंग से कवर अप कर लेंगे, क्योंकि जो Current Affair रहता है ना वो यूपीएससी के अंदर बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले करता है। और जो Prelims और Mains पर्सपेक्टिव से 2021 में जो Current affairs इंपॉर्टेंट रहते हैं वो हम लोग इन्हीं सेशंस के अंदर कवर अप कर रहे हैं। और हम लोग करेंगे March 2020 से अप्रैल 2021 के Current affairs. और मैंने कई स्टूडेंट्स के कमेंट्स को भी नोट किया है। सलोनी जी, जी बिल्कुल, हम लोग एक साल के पूरे के पूरे Current affairs को कवर अप कर रहे हैं। इवन यहाँ पे हम लोग मोर देन वन ईयर के Current affairs को कवर अप करेंगे। और बात करें कॉन्टिन्यूटी की, तो यहाँ पे आपको 70 Days के लिए कॉन्टिन्यूटी बरकरार रहेगी। बस आप लोग मेरे साथ बने रहें, क्योंकि Current affairs में मैं आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने दूंगा। ये सेशंस देखने के बाद ना जो भी सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट है उसको जो Current affairs में प्रॉब्लम आ रही है ना वो फ्यूचर में नहीं आ पाएगी, <clears throat> क्योंकि हम लोग यहाँ पे एक डिटेल्ड एक्सप्लेन्ड मैनर से ना हर एक चीज को कवर अप कर रहे हैं। अभी तक का हमने March, अप्रैल, मई, जून और जुलाई को कवर अप किया है। और अगर बात करें अगस्त की, तो हम लोग अभी अपना कंटिन्यू अगस्त 2020 की न्यूज़ के ऊपर हमारा फोकस चल रहा है। और आज का हमारा जो लेक्चर है, लेक्चर नंबर 29, वो भी my dear students आपका अगस्त 2020 के Current affairs के बेसिस पे ही रहने वाला है। तो शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले अगर मैं इंट्रोडक्शन दूं तो अपने बारे में, तो students myself Karan Agarwal, I am the current affair mentor in the Abhimanyu IAS. तो शुरू करते हैं हम लोग आज की अपनी न्यूज़। हमारी आज की सबसे पहली न्यूज़ रहती है ढोले कंजर्वेशन, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जनरल स्टडीज पेपर 3 के लिए। जीएस पेपर 3 के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली न्यूज़ है। तो मैं शुरू करता हूं, सुनिए ध्यान से। यहां पे बोला गया कि जो कर्नाटका है, south Indian state, Maharashtra, Madhya Pradesh rank high, ये तीनों भारत के राज्य कर्नाटका, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र <clears throat> पूरे भारत के अंदर टॉप पे आ चुके हैं rank high in the conservation, बचाने में किसको, जो एंडेंजर्ड स्पीशी थी ढोले की। याद रखें ये रहा आपका, ये एक टाइम पे एंडेंजर्ड हो गई थी तो इसको कंजर्व किया जा रहा है भारत के अंदर, जो अभी रिसेंटली स्टडी हुई है और उसका डाटा आया अपने पास। क्लियर? यहां पे बोला गया कि इस डाटा के पर्सपेक्टिव <clears throat> कि this study was conducted by the scientist from the Wildlife Conservation Society India. मैं इसको Prelims पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट बोलता हूं क्योंकि my dear students ये चीज़ ना क्रक्स बोल दो, यही चीज़ एक इंपॉर्टेंट डाटा रहता है। यूपीएससी यही मांगता है कि जो हमने बोल दिया कि भारत के कर्नाटका, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश ये स्पीशी को बचाने में सक्सेसफुल हो रहे हैं पूरे भारत के अंदर, तो वो डाटा, वो रिसर्च, वो पूरा रिकॉर्ड किसने मेंटेन किया, वो है आपके Wildlife Conservation Society of India. याद रखें, plus University of Florida international level पे भी हो रहा है, और the Wildlife Conservation Trust and the National Centre for the Biological Sciences. मैं याद रखें स्टूडेंट्स, ये चीज़ इस तरीके का डाटा ना यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट देखने को मिलेगा। इस तरीके का डाटा आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मेरी हैबिट है, मैं आपको हर एक न्यूज़ के अंदर कुछ ऐसे पॉइंट्स लिखवा देता हूँ जो डाटा एड ऑन जिसको बोला जाता है, जो इंपॉर्टेंट रहता है, वो तो आप डेली बेसिस पे नोट कर ही रहे हैं, बट रिक्वेस्ट करता हूँ सभी स्टूडेंट से कि इस तरीके का डाटा भी आप लोग PDF पे हाईलाइट कर लिया करो, या इसका स्नैपशॉट ले लो, या इसको अलग से लिख लो, क्योंकि ये चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। क्लियर? हम लोग कोई भी रिस्क नहीं ले सकते सिविल सर्विसेज को लेकर। क्लियर है ना? आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे लिखा इस स्टडी के अंदर साइंटिस्ट एक्सप्लोर, एक्सप्लोर क्या मतलब उन्होंने एक और चीज़ खोजी है कि जो कंजर्वेशन टेनेंट्स है of retention, recovery and the restoration of the dholes in India. <clears throat> Clear? यहां बोला गया कि ये वही पॉइंट है कि Karnataka, Maharashtra, Madhya Pradesh were found to be adequately equipped. अब कंसेप्ट है उस उन ये भारत के तीनों राज्यों के पास <coughs> इक्विपमेंट्स पड़े हैं कंजर्वेशन को लेकर for consolidating forest habitats and recovering the population of the dhole by increasing prey density and reducing the pressure on the forest. Clear? तो ये कंसेप्ट बताया गया कि ये तीनों भारत के राज्यों के पास एक तो इक्विपमेंट्स पड़े हैं, और अगर बात करें जो एंडेंजर्ड स्पीशी है इसको हम बचाकर रख रहे हैं, वो कैसे इंक्रीज की जा रही है, कहते हैं बाय इंक्रीजिंग उसकी density and reducing the pressure on the forest, ताकि हम जंगलों से जो रिसोर्सेज ले रहे हैं, याद रखें यहां पे लिखा है ना कि प्रेशर <clears throat> ऑन फॉरेस्ट। तो स्टूडेंट्स एक बात याद रखें, जंगलों के ऊपर किस चीज का प्रेशर पड़ता है, जंगलों के ऊपर नेचुरल रिसोर्सेज का प्रेशर पड़ता है। तो अगर आप लोग इस नेचुरल रिसोर्स को कुछ हद तक डिक्लाइन कर दोगे ना, तो जो उसके अंदर स्पीशी आपको देखने को मिलती है वो भी एंडेंजर्ड से बाहर आ सकती है, चांसेस होते हैं। यहां पे ये चीज बताई गई है। बढ़ते हैं आगे। <clears throat> लिखा यहां पे कि अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, तेलंगाना एंड गोवा। अब कंसेप्ट है, मैं यहां पे बोल सकता हूं कि पेनिनसुलर इंडिया, मेरा पूरे का पूरा पेनिनसुलर भारत कवर अप कर लिया धोला कंजर्वेशन के लिए। <clears throat> Are suggested to increase financial investment in the forest. अब भारत के इन्हीं राज्यों को <clears throat> एक सुझाव दिया गया ताकि आप लोग ज्यादा निवेश करें जंगलों को बचाने के लिए एंड वाइल्ड लाइफ सेक्टर। अब कंसेप्ट ये है जो आपके मतलब western Ghats plus eastern Ghats <clears throat> के जो जंगल हैं उनको और भी बढ़ाने के लिए ज्यादा निवेश की जरूरत है and reduce the ease of granting forest clearance for the infrastructure projects. Clear? <coughs> आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे बोला गया कि अबाउट ढोले कंसेप्ट है जो हम पढ़ रहे हैं वो है क्या चीज, कहते हैं एक वाइल्ड कार्निवोरस एनिमल है जो बिलोंग करता है एक पर्टिकुलर फैमिली से, वो फैमिली आपकी कैनाइन फैमिली। ये चीजें थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रखिए आप लोग, नॉलेज पर्सपेक्टिव से ये चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी। और हमें ये स्टूडेंट्स कहां पे मिलती हैं, found in central, southern, East Asia and the South East Asia. मतलब भारत तो इसके अंदर आ ही गया, सेंटर में मिल रहा है, साउथ में मिल रहा है, East Asia and South East Asia में मिल रहा है। कहते हैं they are also known as Asian wild dog. तो कंसेप्ट पे फोकस कीजिए, जो आपका धोले है उसको और किस नाम से जाना गया, एशियन वाइल्ड डॉग के नाम से। और किस फैमिली से है, ये फैमिली है कैनाइन फैमिली, कार्निवोरस रहता है। अगर हम बात करें इकोलॉजिकल रोल की धोले की, तो बोला गया dhole plays an important role as apex predator in the forest ecosystem. तो इकोलॉजिकल बैलेंस करने में भी आपका धोले का काफी बड़ा क्रूशियल रोल है जो हमने देखा है। अब <clears throat> कंजर्वेशन स्टेटस की बात की जाए तो कहते हैं it is under the International Union for the Conservation of Nature's Endangered category. ये इंपॉर्टेंट है, ये Prelims पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। अरे ये किसके अंडर आ गया, इंटरनेशनल यूनियन के अंदर आ गया, वो यूनियन जो बचाकर रखती है नेचुरल एंडेंजर्ड कैटेगरी वाले स्पीशीज को। क्लियर है? <clears throat> थोड़ा सा इसके ऊपर आप लोग फोकस करें कि what do you mean by International Union for the Conservation, मतलब इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन। <clears throat> <coughs> तो लिखते हैं यहां पे, लिखा कहते इट इज अ मेंबरशिप। तो एक ये मेंबरशिप है किसकी? यूनियन की, uniquely composed of both government and civil society organization. तो क्लियर है स्टूडेंट्स, ये मैं आप लोगों के साथ ना जो मेरा आज पहली बार लर्नर फर्स्ट वीडियो देख रहा है तो उसके लिए एक अनाउंसमेंट बोल देता हूं कि माय डियर स्टूडेंट, हम लोग इस तरीके से डाटा ऐड ऑन करते रहते हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहता है। अब मैं बात कर रहा हूं international union for the conservation के लिए ये बनाया कब गया था, कहते हैं created in 1948। It is the global authority on the status of the natural world and the measures needed to safeguard it. <clears throat> तो ये है आपका international union for the conservation के लिए कि ये क्या काम करता है, किस चीज की यूनियन है और ये कब बनाया गया। क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? आगे बढ़े। इवन, इवन एक चीज और लिख लो, इसका जो आपको हेडक्वार्टर्स है ना वो कहां पे देखने को मिलेगा? स्विट्जरलैंड में। ये चीज याद रखिएगा। क्लियर? नेक्स्ट आया हमारे पास कि इसी के तहत हमने लिखा है ना कि जो कंजर्वेशन स्टेटस है धोले कंजर्वेशन का, वो किसके अंडर आ गया? वो आ गया international union for the conservation, जो नेचुरली एंडेंजर्ड कैटेगरी है उसके अंडर पहला पॉइंट लिखा गया एक प्रजाति जो प्रोटेक्ट करनी है under the schedule 2 of the wild life protection act 1972 and under the appendix 2 of the conservation, sorry, on the Convention on International Trade in the Endangered Species of the Wild Fauna and the Flora, जिसको बोला गया आपका साइट्स। <clears throat> कि इसी के तहत एपेक्स 2 के अंडर भी हम लोग इसको कंजर्व करेंगे, एक पर्टिकुलर स्पीशी को कंजर्व करेंगे। ये है क्या चीज? कहते it is an international agreement <clears throat> to which states and regional economic integration organization Adhere voluntarily. तो ये है आपका साइट्स। एक ये इंटरनेशनल एग्रीमेंट है राज्यों के बीच में और रीजनल इकोनॉमिक इंटरने सॉरी इंटीग्रेशन ऑर्गेनाइजेशन के बीच में। क्लियर? तो आपको साइट्स का भी पता लगा, मतलब जो convention on the international trade in the endangered species of wild life fauna and the flora है। भारत के अंदर ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया का जिक्र किया गया तो Prelims पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहा कि भारत के अंदर in India the first conservation breeding centre for the dhole was built at the Indira Gandhi zoological park IGZP in the 2014। बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, हमें पता होना चाहिए ना। ये जो आपका लास्ट पॉइंट है यहां पे ये चीज शो कर दी कि ये बैकग्राउंड है, ये हिस्ट्री है आपकी न्यूज को लेकर धोले कंजर्वेशन, जो आपकी जीएस पेपर 3 के लिए इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट्स क्लियर है यहां तक? कोई डाउट तो नहीं है यहां पे? आगे बढ़ते हैं। हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है 24 states under one nation one ration card. ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा जीएस पेपर 3 के लिए। अगेन <clears throat> शुरू कर सकता हूं मैं, ओके। अब यहां पे देखते हैं, सबसे पहले भारत की कुछ राज्य मणिपुर और नागालैंड, मतलब नॉर्थ ईस्ट इंडिया की बात कर ली, Uttarakhand along with the Union Territory of Jammu and Kashmir have been integrated with One Nation One Ration Card scheme. तो भारत के वो Manipur, Nagaland, Uttarakhand, Union Territory of Jammu and Kashmir, यहां पे आपकी one nation one ration card scheme को शुरुआत की गई है। मतलब मोस्टली हिली एरियाज को लेकर अगर देखा जाए तो, जहां के आपके हिमालयस प्रेजेंट है। इवन लिखा कि now a total of 24 states and the UTs are connected under the one nation one ration card scheme, ONOR scheme. तो अभी तक का भारत के अंदर 24 राज्य या फिर उनमें से कुछ यूटीज भी ONORC scheme के तहत जुड़ चुकी हैं। जो बाकी बचे राज्य और यूटीज हैं are targeted to be integrated into the scheme by the March 2021। Clear? अब अगर बात करें इस स्कीम के तहत क्या चीज है कि one nation one ration card scheme क्या है, तो यहां पे लिखा गया कि इसको स्टार्ट किया गया था inter state portability of ration card 2019 में। यह चीज आपकी इंपॉर्टेंट है क्योंकि कोई भी स्कीम लॉन्च की जाए उसका हमें मेन ऑब्जेक्टिव पता होना चाहिए, अरे उसके पीछे क्या कारण रहे जो वो स्कीम लॉन्च की गई। ये भारत के एक से दूसरे राज्य के अंदर जो पोर्टेबिलिटी होती है राशन कार्ड को लेकर, ये सबसे ज्यादा माइग्रेंट्स करवाते हैं, माइग्रेंट्स।
तो उनको सुविधा देने के लिए भारत सरकार ने ये स्कीम को लॉन्च किया। यहां पे लिखा कि it allow the migratory national food security act 2013 beneficiaries, तो इनको बेनिफिट मिलेगा to lift their entitled quota of the food grains from any fair price shop. अब कंसेप्ट है, अगर कोई भी यूपी का कोई माइग्रेटरी लेबर अगर सपोज कीजिए वो कर्नाटका के अंदर जाकर वर्क कर रहा है या ओडिशा के अंदर जाकर काम कर रहा है, तो अगर उसका राशन कार्ड यूपी से है तो वो ओडिशा के अंदर भी उसके बेनिफिट्स को अवेल कर सकता है। सिमिलरली वो कर्नाटका के अंदर भी जाकर वो बेनिफिट्स को अवेल कर सकता है। या फिर आप डायरेक्टली बोल दो कि कोई भी माइग्रेटरी लेबर है वो भारत के कोई भी राज्य में होगा और उसका जो राशन कार्ड है वो उसके बर्थ सिटी से रिलेटेड है, बट वो all over the India, pan India में से उसका बेनिफिट उठा सकता है। ये स्कीम ये बोलती है आपकी। क्लियर? यहां पे लिखा कि food sorry fair price shop से FPS of their choice anywhere in the country. Clear? ये इंपॉर्टेंट है। कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? अगर स्टूडेंट्स प्रॉब्लम है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें आप लोग। आगे बढ़ते हैं कि विद 24 स्टेट्स एंड यूटीज जो कनेक्ट की गई हैं अंडर दिस स्कीम, जो one nation one ration card scheme है, कि 65 करोड़ बेनिफिशरीज जो 80% ऑफ द टोटल बेनिफिशरीज हैं कवर की गई हैं नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के तहत, can now get their subsidized ration from anywhere in these 24 states and the union territories. तो ये ये कंसेप्ट है और ये किसके अंडर आ गया? नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, जिसको बोला गया NFSA 2013। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। हमारी नेक्स्ट आया कि इसके अंदर ट्रांसपेरेंसी भी है कि it will bring more transparency, efficiency in the distribution of the food grain, बिल्कुल करेक्ट है। इवन अगर बात की जाए आइडेंटिफिकेशन की, तो लिखा गया कि it will improve the mechanism to identify fake duplicate ration cards and provide the option to public distribution system beneficiaries to lift their entitled food grain sorry food grains from the fair price shop of their choice at the national level. ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि आपका one nation one ration card एक तो ट्रांसपेरेंसी लेकर आता है, एक आता है आइडेंटिफिकेशन लेकर, क्लियर है, ताकि फेक आइडेंटिटी से ना वो बना हो। अब my dear students, what do you mean by PDS? क्योंकि भारत के अंदर इसका बहुत बड़ा रोल रहा है कोविड नाइनटीन के अंदर, बहुत बड़ा रोल, याद रखें। और हम लोग इसको अब यहां पे डिस्कस करते हैं। जस्ट अ सेकेंड, हमने बोला कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम क्या चीज है यहाँ पे। तो डाटा थोड़ा सा यहाँ पे लंबा चलेगा, प्लीज आप लोग फोकस कीजिए। तो मैं शुरू करता हूं यहां से कि पीडीएस क्या चीज रहती है। कहते हैं it is an Indian अब स्टूडेंट्स यहां पे फोकस करें, यहां पे लिखा कि जो आपका पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है जिसके तहत ये आपका one nation one ration card scheme को हमने इंप्लीमेंट किया, इसकी मदद से वो एक इंडियन फूड सिक्योरिटी सिस्टम है जो एस्टैब्लिश किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के द्वारा फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन के अंडर। क्लियर? और अगर हम लोग इसके अंदर डाटा और ऐड ऑन करें तो यहां पे लिखते हैं कि operated under the joint, just a second, <clears throat> under the joint responsibility of the central and state government. Clear? अच्छा, और आगे बढ़े, अगर, अगर और देखा जाए, कहते it was introduced around World War Second. ये चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अरे कब शुरू किया गया था, भारत के अंदर कब लागू किया गया, कब इसका कंसेप्ट लेकर आया गया, तो सेकंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे। और अगर यहां पे देखा जाए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है स्टूडेंट्स, याद रखें। यहां पे लिखा कि it also helps in ensuring, अब ये किसके अंदर आपको हेल्प करेगा, food and nutritional security. Even ये फूड और उसके अंदर जो न्यूट्रिशन सिक्योरिटी है उसको भी देखता है ऑफ द नेशन, पूरे भारत के लिए। क्लियर? नेक्स्ट अगर और डाटा इसके लिए देखें, क्योंकि कई चीजें इतनी इंपॉर्टेंट रहती है कि हमें थोड़ा सा पढ़ना पड़ता है उसके लिए, तो उनमें से ये आपका एक निकल रहा है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, जिसको आपने पीडीएस बोल दिया। कहते हैं it also helps in stabilizing food prices. Clear? Sixth आता है हमारे पास, लिखा गया कि maintain the buffer stock of food grains. तो ये है स्टूडेंट्स आपका पीडीएस सिस्टम। एक बेसिक डेफिनेशन बोल सकता हूं मैं तो इसके ऊपर, क्योंकि डाटा बहुत ही ज्यादा पड़ा है हर एक चीज के लिए, बट हम लोग उतना पढ़ लो जितना हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहता है, जितना यूपीएससी के लिए सफिशिएंट है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। तो पीडीएस देख लिया। नेक्स्ट आया यहाँ पे कि beneficiary to lift their entitled food grains from the fair prices shop of their choice at the national level. Even अब कंसेप्ट आ गया कि फूड सिक्योरिटी का कहते हैं, जो ये स्कीम है वो इंश्योर करती है फूड सिक्योरिटी को, किसकी? अरे माइग्रेंट लेबर्स को, who move to other states to seek the better job opportunities. Even जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है उसको भी काफी बेनिफिट मिलता है। कहते हैं will help achieve the target set under the sustainable development goal 2 of the ending hunger by the 2030। तो यहां तक डाटा कोई प्रॉब्लम तो नहीं है स्टूडेंट्स आप लोगों को? तो रिक्वेस्ट करता हूं सभी से, अगर फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। आगे बढ़ते हैं हम लोग। <clears throat> यहां पे लिखा one nation one ration card के अंदर क्या था कि ये आपका आधार डिटेल से हम लोग इसको लिंक अप करेंगे एंड इंस्टॉलिंग पॉइंट ऑफ जो पीडीएस शॉप्स पे है। Even 20 states getting prepared for the launch of the ration card portability. और इसी के तहत क्या चीज है लिखा गया, कहते there are over 81 crore beneficiaries under the national food security act for the subsidized food grains of 5 kilo per person at the rupees of 1 to 3 per kg। ये इंपॉर्टेंट है आपका, ये डाटा आप लोग Mains के अंदर लिख सकते हो कि वो फिगर्स चाहिए ना हमें कि हर एक को 5 किलो का फूड ग्रेन मिल जाएगा पर पर्सन और कितने रुपए में, 1 से 3 रुपए प्रति किलो मिलेगा, और वो आ रहा है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंडर। क्लियर? अब इश्यूज, अब इसकी नेगेटिविटी क्या रहती है, तो distribution of ration card had become an issue during the lockdown when migrants worker did not have ration card in the states they were staying. This lead the migrants to walk toward their villages amid the lockdown. तो उनको अपने एक बार तो जहां पे बर्थ प्लेस है वहां पे जाना पड़ेगा ये one nation one ration card scheme को शुरू करने के लिए। बट लॉकडाउन में प्रॉब्लम था।
लॉजिस्टिक इश्यूज में क्या आया कि an FPS receive the monthly quota of products strictly in accordance with the number of people assigned to it. अब यहाँ पे ये स्कीम है जो when fully operation, जब ये पूरी तरीके से काम करने लग जाएगी तो ये बाधा डिसरप्ट प्रोड्यूस करेगी प्रैक्टिस के अंदर, as some FPS may have to cater to more number of cards even as other cater of less owing to the migration of the people. तो ये कंसेप्ट है यहाँ पे। आगे यहाँ पे लिखा कि लैक ऑफ डाटा। अब लैक ऑफ डाटा में भी कमी आ रही है। अरे वो कैसे? कहते there is no exact data on the mobility of poor households migrating to the work, locating inter sorry intra and the interstate destinations and the sector employing the workers. तो ये चीजें थोड़ा सा नेगेटिविटी शो कर रही हैं, मतलब नेगेटिविटी बोल सकते हो या फिर आप ऐसा बोल सकते हो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए ये चीजें एक चैलेंज है। ये चीजें चैलेंज रोल प्ले करेंगी कि आपको ये स्कीम लॉन्च करने के लिए क्या-क्या चैलेंज को फेस करना है और उसको किस तरीके से ओवरकम करना है। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है? आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब यहां पे लिखा ये सारा डाटा फिर से आ रहा है कि one nation one ration card है जो वो पीडीएस के लिए आ गया, पूरे भारत के लिए 100% नेशनल कवरेज है जो मार्च 2021 तक पूरा कवर अप कर दिया जाएगा। ठीक है, ये कंसेप्ट आ गया। और उसके अंदर था 5 केजी ऑफ ग्रेन्स पर पर्सन, अरे 5 किलो ग्रेन हर एक पर्सन के लिए है, एंड 1 केजी चना पर family per month for the 2 months. तो ये कंसेप्ट आ गया, कोई प्रॉब्लम तो नहीं आपको। तो ये है एक इकोनॉमिक स्टिमुलस पैकेज जो निर्मला सीतारमन जी ने अनाउंस किया था during the outbreak of COVID 19। तो उसी के under one nation one ration card की स्कीम भी कवर अप की गई थी। ये चीज पे फोकस करो स्टूडेंट्स आप लोग, क्लियर है ना। और ये कौन सा, ये है economic stimulus package focus on the migrant worker and the family. अरे हम लोगों ने उनको नौकरी रोजगार दिया मनरेगा स्कीम से। हर एक स्टेट ने, जैसे कि आपने देखा था ओडिशा ने भी, झारखंड ने भी अपने राज्य के अंदर कई स्कीम्स को लॉन्च किया था ताकि जो माइग्रेटरी लेबर्स वापस घर आ रही हैं उनको जॉब फैसिलिटेट किया जा सके। अब उसके बाद उसके न्यूट्रिशन लेवल को देखते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक नई स्कीम लॉन्च की, one nation one ration card. तो ये कंसेप्ट था भारत के माइग्रेटरी लेबर्स को केयरटेक करने के लिए ड्यूरिंग द कोविड 19 पैंडेमिक। तो आपको ये डाटा आई थिंक क्लियर होना चाहिए कि किस तरीके से हमने उनको रोजगार दिया और किस तरीके से भारत सरकार ने उनको न्यूट्रिशन लेवल का भी, उनकी हेल्थ को भी देखते हुए क्या-क्या कदम उठाए गए। क्लियर? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? आगे बढ़े, यहां पे आप देख भी सकते हो ना कि 14.62 crore persons day of work generated under the MNREGA. अब कंसेप्ट है यहां पे, क्लियर। आगे बढ़ते हैं।
यहां बोला गया कि जो unorganised sector social security act है 2008 का, had drawn up a system of documenting informal sector worker through a system of welfare boards। बिल्कुल कंसेप्ट क्लियर है, बेसिक चीजें हैं यहाँ इवन। अब in order to get credible data, अब अगर हमें क्रेडिबल डाटा चाहिए किसके रिगार्डिंग, अरे जो माइग्रेटरी लेबर है, this must be implemented in letter and the spirit. A dedicated e-commerce platform may resolve the challenge of logistical issues. तो ये लॉजिस्टिकल ई कॉमर्स भी हमें हेल्प मदद कर सकता है। Even social auditing must be made mandatory. अब इसको भी मैंडेटरी करना पड़ेगा सोशल ऑडिट्स को, ताकि हमें एक पर्टिकुलर परफॉर्मेंस मिल जाए किसकी, ओएनजीसी की, सॉरी ओएनओआरसी की। अब फिर से वही कंसेप्ट आ गया जो हमने कल भी बोला था। आपने एक स्कीम लॉन्च कर दी, उसको आपने मॉनिटर भी करना है, उसको आपने मैनेज भी करना है, क्योंकि यही तो मेन दो पिलर होते हैं सक्सेस के। अब हमने यहां पे लिखा मैंडेटरी टू मेजर, अरे मैनेजमेंट हो गया, सॉरी मॉनिटर हो गया, आप लोग देख रहे हो उसके परफॉर्मेंसेस को, one nation one ration card को, ई कॉमर्स से आप लोग उसको मैनेज भी करोगे, मॉनिटर भी करोगे, तो ये कंसेप्ट आ गया। याद रखें अगर यूपीएससी के अंदर कोई भी इस तरीके का क्वेश्चन आता है तो उसके ऊपर दो पॉइंट्स आप लोग जरूर लिखें। एक तो भारत सरकार या आप लोग उसको क्या स्टेप्स दे सकते हो मॉनिटर करने के लिए और मैनेज करने के लिए। क्लियर है? ये आप अपने थॉट्स पे जरूर लिखें, और ये थॉट्स आपके कब बनेंगे, जब आप लोग इन चीजों को थोड़ा सा अच्छे ढंग से पढ़ोगे। बढ़ते हैं आगे। Even national food security act वो डिफाइन करता है एक फूड की सिक्योरिटी को and nutritional security over across the nation. Therefore जो पोर्टेबिलिटी होती है इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज की, मिड डे मील्स की, इम्यूनाइजेशंस की, health care and other facility for the poor migrant households can't be neglected and should be made sorry should be made portable. तो यहां तक किसी को कोई डाउट है तो प्लीज बताएं, एनी स्टूडेंट, कोई भी स्टूडेंट यहां पे किसी को, तो ये वाला डाटा आपको एक क्लियरेंस देता है कि हम लोग क्या स्कीम्स कहां पे लॉन्च कर रहे हैं। क्लियर? और यहां पे ना आपसे मैं एक और चीज थोड़ा सा शेयर करना चाहूंगा यहां पे कि एक हंगर इंडेक्स क्या चीज रहती है और भारत का उसके अंदर क्या रोल है, क्या पोजीशन रहा, तो प्लीज नोट डाउन कर लेना ग्लोबल हंगर इंडेक्स।
तो यहां पे क्या लिखा गया, यहां पे बोलते हैं कि नंबर वन कहते हैं एनुअली, हर साल पब्लिश किया जाता है, published that is jointly prepared by the concern, just a second, worldwide, मतलब क्या रहेगा, एन आयरिश एजेंसी, क्लियर है, एंड द वेल्ट हंगर हेल्प, ये क्या चीज है, अ जर्मन ऑर्गेनाइजेशन। तो ये चीजें थोड़ी सी माय डियर स्टूडेंट्स आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जो आपने अभी पढ़ा है ना ग्लोबल हंगर इंडेक्स, वो किस तरीके से और कौन-कौन ज्वाइंटली इसको मेजर करता है, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। इवन अगर मैं यहाँ पे अब भारत की बात कर लूं तो इन 2019 भारत का रैंक कितना था, कहते India ranked 102nd position out of 117 countries. तो आप कंसेप्ट देखें, पूरे अगर वर्ल्ड में 117 कंट्रीज का हंगर इंडेक्स कैलकुलेट किया गया तो भारत 102वें स्थान पे था, स्थान पे है। अगर मैं इससे भी पीछे चलूं इन 2010 स्टूडेंट्स तो 95th पोजीशन थी इंडिया की। अगर और भी चलें इन 2000 हम लोग 83rd पे थे आउट ऑफ 113 कंट्रीज। तो माय डियर स्टूडेंट्स ये था आपका ग्लोबल हंगर इंडेक्स। यहां तक कोई डाउट तो नहीं है आपको? हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। ओके, हमारा नेक्स्ट न्यूज रहती है आज की पोकाली राइस जो केरला के अंदर आप, आपको मिलते हैं। तो ये क्या चीज है देखें, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर 3 के लिए। क्लियर है? शुरू करता हूं। यहां पे लिखा फार्मर्स जो वेस्ट बंगाल के अंदर हैं are experimenting with the Pokkali variety of rice. West Bengal के किसानों ने एक एक्सपेरिमेंट देखा किया करके नए चावल की वैरायटी का, और वो वैरायटी है Pokkali, to tide over the crisis like situations created by the severe sea water incursions into paddy field in the Sundarban. अब कंसेप्ट है, हमने ना एक न्यूज पढ़ी थी कि जो आपके ना सुंदरबंस हैं, कंसेप्ट पे फोकस करना, मैं यहां पे पेज ही बड़ा ले लेता हूं। हमने एक न्यूज पढ़ी सुंदरबन पे कि सुंदरबन में सी वाटर एंटर कर गया, जिसके कारण मैनग्रोव्स फॉरेस्ट काफी ज्यादा डिस्ट्रॉय होगी। अब कंसेप्ट आता है, अब कंसेप्ट आया, अगर सी वाटर अंदर चला गया तो राइस कल्टीवेशन में प्रॉब्लम बिल्कुल होगी। अरे सी वाटर अंदर चला ही क्यों गया था? साइक्लोन एम्फन, जो आपका बंगाल की खाड़ी से शुरू हुआ था, हमने ये पढ़ा था, सही है ना? ये चीज आ गई। मैं आपसे बोलता हूं कि एक न्यूज दूसरी न्यूज से कोरिलेट करती है, वो करी गई और हमेशा करेगी, और हमने देख लिया आज। क्लियर? ये पहला पॉइंट क्लियर हो गया। अब यहां पे आता है व्यतिला 11, ये एक वैरायटी है of Pokkali seedlings were brought from the Kerala, Kerala से आया। अब कंसेप्ट है केरला से क्यों? अरे केरला में भी ना अरेबियन सी का पानी अंदर आता है, जिसको आप लोग बैक वाटर बोलते हो, और केरला में हम लोग ये बैक वाटर को क्या बोलते हैं? कायल्स। याद रखें, इसीलिए तो केरला से हम लोगों ने क्या यूज किया है, एक नई वैरायटी के चावलों के सीड्स को हम लोग शुरू कर रहे हैं वेस्ट बंगाल में, और वो है वेतला 11। क्लियर? नेक्स्ट आया कि जो आपका पोकेला वैरायटी है, rice is known for its salt water resistance. ये Prelims पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट। क्लियर? अरे सॉल्ट वाटर रेजिस्टेंट है and flourishes in the rice paddies of the coastals, वो हैं Alappuzha, Ernakulam and Thrissur district of Kerala. The uniqueness of the rice has brought its geographical indication tag, जिसको बोलते हो, is the subject of continuing research. अब guys, students, what do you mean by GI tag? Concept देखें, अरे एक मिनट, चलो यहीं पे लिख लेते हैं कि GI क्या चीज, जिसको आप लोग जियोग्राफिकल इंडिकेशन बोलते हो, कहते हैं is is an indication which is definite to a geographical territory. Clear? Even अगर डाटा और भी ऐड किया जाए जीआई टैग को लेकर, तो यहां पे लिखा it is used for agriculture, ये खेती के लिए यूज किया जाता है, नेचुरल एंड मैन्युफैक्चरिंग गुड्स के लिए। तो ये है आपका जीआई टैग। इवन अगर और भी आगे बढ़े तो the geographical indication of goods, ये है क्या चीज? ये है रजिस्ट्रेशन एंड प्रोटेक्शन एक्ट है जो आपका 1999 का, वो प्रोवाइड करता है आपको रजिस्ट्रेशन में and also protection of GI goods in India. Clear? ये है हमारा ज्योग्राफिकल इंडिकेशन। कोई डाउट तो नहीं है? मैं आगे बढ़ सकता हूं स्टूडेंट्स? ओके, तो यहां पे लिखा कि several foreigner research institutes including the International Rice Research Institute in Philippines. Even हमने इसके ऊपर भी फोकस किया था कि इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट जो फिलीपाइंस के अंदर है, ये हमने देखा था पूरे वर्ल्ड में काफी फेमस है। क्लियर? इसका हेडक्वार्टर जो आपको फिलीपाइंस में देखने को मिलता है। Have been studying Pokkali gene pool and have identified a portion of DNA as one of its chromosomes that is crucial for the salt tolerance. Students, chromosome क्या चीज है? याद रखें, क्रोमोसोम एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर आपको डीएनए मिलता है। यहां पे लिखा कि given its ability to thrive under harsh climate condition, अरे इसकी जो कैपेसिटी है कि एबिलिटी है जो हार्श क्लाइमेटिक कंडीशंस के अंदर एंड प्रोड्यूस हाई यील्ड, काफी ज्यादा प्रोडक्शन आती है क्लाइमेटिक कंडीशंस अगर हार्श भी होंगी तो भी। ये आपको हेल्प भी कर रहे हैं, प्रमोट कर रहे हैं क्लाइमेट रेजिलिएंट एग्रीकल्चर की तरफ। मैं इसको इंपॉर्टेंट मार्क करता हूं Prelims पर्सपेक्टिव से। क्लियर है? आगे चलते हैं। यहां पे लिखा कि आपका जो पोकाली है has medical sorry medicinal properties and its higher value of antioxidants and the low carbohydrates content make it preferable to those on the low sugar diet. Important. आप ये चीज फोकस करके रखें साइंस एंड टेक्निक के लिए भी। आगे आते हैं कि जो आपका वैतिला 11 है, जो एक वैरायटी है चावल की, variety of Pokkali developed by the Kerala Agriculture University, तो उनके अकॉर्डिंगली ये यील्ड करता है 5 टन्स पर हेक्टेयर में और क्रॉप की ड्यूरेशन रहती है 110 दिन। कंसेप्ट ठीक है?
मतलब लगभग चार मंथ्स के अंदर। इवन यहां पे लिखा other GI tag registered varieties from Kerala. अब ये इंपॉर्टेंट है कि आपकी पोकला वैरायटी के सॉरी पोकाली वैरायटी के अलावा भी केरला के अंदर जो जीआई टैग्स हैं वो कौन-कौन से स्पीशीज को मिल चुका है। वो है एक तो आपका कायपड वयानंद, एक है आपका जीरा कसला वयानंद गंदा कसला, एक आता है पलाकदन मटा एंड नवारा। क्लियर? यहां पे लिखा कि further the Kuttanad below sea level farming system has been recognized by the Food and Agriculture Organization of United Nations, जिसको बोला FAO, as a global important agricultural heritage system, जिसको बोला गया था GIAHS, again important. तो ये क्या है? ये एक यूनिक है practice rice cultivation below the sea level. हम लोग ये वैरायटी को वहां पे यूज कर सकते हैं, मतलब इसकी खेती वहां पे कर सकते हैं जहां पे आपकी जमीन सी लेवल से बिलो हो। अरे अगर सी लेवल से बिलो होगी तभी तो सी वाटर इजीली वहां पे घुस जाएगा। फॉर एग्जाम्पल केरला, जहां पे हमने बोला कायल्स को, फॉर एग्जाम्पल वेस्ट बंगाल जहां पे सुंदरबंस ने हमने देख लिया ड्यू टू साइक्लोन एम्फन। तो यहां पे ये चीज क्लियर है आपको, कोई डाउट तो नहीं है। अब यहां पे मैंने कटिंग यूज की है, तो ये लिखते हैं कि राइजिंग अबव द रेस्ट क्या है, पोकला सॉल्ट वाटर रेजिस्टेंट है, ये देख लिया। Salinity removed by the rain, potential to survive the floods, paddy shown on the little mounds above the flood field, rice harvested by October and nearly November तक आप कटिंग कर सकते हो, हार्वेस्टिंग कर सकते हो, sorry. Field use for the growing fish after the harvesting, synthetic fertilizers not use in the farmers sorry farms. तो ये कंसेप्ट है आपका। आगे चलते हैं। ओके, तो अभी हमने देखा था कि globally important agricultural heritage system क्या चीज है, हेरिटेज आपका। तो यहां पे लिखा कि globally important agricultural heritage system जो स्टार्ट किया गया था फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, जो यूनाइटेड नेशंस की एजेंसी है, ताकि सेफ गार्ड किया जा सके और सपोर्ट की जा सके वर्ल्ड एग्रीकल्चर को, उनके हेरिटेज सिस्टम को, एक सपोर्टिंग पिलर है, ठीक है। इवन लिखा कि GIAHS are outstanding landscapes of aesthetic beauty that combine agricultural biodiversity, resilient ecosystem and a valuable cultural heritage. Even Bharat के अंदर मैं ये चीज इंपॉर्टेंट मार्क करता हूं, ये मैं Prelims पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट मार्क करता हूं, याद रखें कि globally important agricultural heritage system के अकॉर्डिंग भारत की ऐसी कौन-कौन सी साइट्स हैं जो रिकॉग्नाइज कर दी गई हैं हेरिटेज सिस्टम को। एक है number 1 Pampore saffron heritage of Kashmir, दूसरा आता है Koraput traditional agriculture on Odisha, और तीसरा आता है अपना Kuttanad below sea level farming system of the Kerala. तो आप कंसेप्ट समझ चुके हैं, प्लीज ये चीजें नोट डाउन करके रखें फॉर योर Prelims पर्सपेक्टिव। आगे बढ़ते हैं, हमारी आज की नेक्स्ट न्यूज आती है सन स्पॉट्स। अब ये सन स्पॉट्स आपके लिए काफी ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले करती हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट भी रहता है साइंस एंड टेक्नोलॉजी को लेकर, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर 1 के लिए एंड जीएस पेपर 3 के लिए। तो यहां तक कोई डाउट तो नहीं आपको? हम ये न्यूज शुरू कर सकते हैं क्या? ओके, तो मैं यहां से अभी आपके लिए न्यूज शुरू करता हूं। है क्या चीज, देखते हैं। यहां पे लिखा अ मैसिव सनस्पॉट ग्रुप, वो क्या है? A R two double seven zero, ये एक सनस्पॉट है, इसको बोल दो ये सनस्पॉट। ये रहा आपका सनस्पॉट, ये रहे आपके सनस्पॉट्स, ये सारे sunspots, these are the small sunspots. तो अगर बात करें, कहते हैं एक ऐसा सनस्पॉट वो है A R two double seven zero जो डिटेक्ट किया गया recently, has emitted minor space flares. अरे कंसेप्ट क्या है स्पेस फ्लेयर्स, मतलब इस तरीके से बाहर को फ्लेयर्स निकलेंगी आग की, इस तरीके से। याद रखें एक अनुमान है the surface temperature of the sun, मैं फिर से बोलता हूं, the surface temperature of sun is nearly about 6000 degree Celsius, जो इतना तापमान हमें इनर कोर में मिलता है, याद रखें। क्लियर है? चलते हैं, पहला पॉइंट क्लियर। सेकंड आया कि ये जो आग की लपटें स्पेस के अंदर दिखी ए आर टू डबल सेवन, जिसको सन स्पॉट बोला गया, इसके कारण have not cause any major impact on the earth. हालांकि धरती पे इसके इफेक्ट ज्यादा देखने को नहीं मिले। However, these have lead to minor wave of ionization, even हल्के से कुछ ionizations to ripple through the earth's upper atmosphere. तो upper atmosphere क्या चीज है, इसके ऊपर फोकस कर लेना। मैं यहाँ पे थोड़ा सा आप लोगों के लिए बता देता हूं कि अपर एटमॉस्फेयर में स्टूडेंट्स, अगर ये मेरे पास अर्थ है, तो यहां पे मेरे पास एक धरती की लेयर रहती है जिसको आप लोग बोलते हो ट्रोपोस्फेयर। फिर मेरे पास यहां पे एक और लेयर आती है जिसको हम लोग बोलते हैं stratosphere. Clear? Then after my dear students, हमारे पास यहां पे एक और लेयर आएगी मेसोस्फीयर की। उसके बाद एक और लेयर आती है, अरे एक मिनट ज्यादा बड़ी बन गई। उसके बाद एक और लेयर आएगी and we call this layer as a thermosphere. और लास्ट में एक और लेयर आती है जिसको आप लोग बोलते हो एक्सोस्फीयर। तो जो आयोनाइजेशन हमें कुछ फील हुई धरती के आउटर एटमॉस्फेयर, तो यहां की बातें की गई हैं, क्योंकि ट्रोपोस्फीयर तो सबसे पहली लेयर है। यहां पे आपके वाटर वेपर प्रेजेंट होते हैं प्लस डस्ट पार्टिकल्स आपको यहां पे देखने को मिलेंगे। और ओजोन में तो आपकी ओ थ्री प्रेजेंट है, मतलब ओजोन लेयर। तो आपका outer atmosphere, exosphere, thermosphere, even यहां पे ना एक और लेयर रहती है, मैं डॉटेड रिप्रेजेंट कर रहा हूं, वो भी एक अपने आप में एक लेयर है, एटमॉस्फेरिक लेयर है स्टूडेंट्स, और that layer is known as ionosphere. मतलब आयन से इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल्स यहां पे देखने को मिलते हैं आपको। चलो हमने ये क्लियर किया अर्थ एटमॉस्फेयर। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब सन स्पॉट क्या चीज है, यहां पे लिखा कि सन स्पॉट है वो some as large as 50,000 kilometres in diameter. Diameter होता है 50,000 किलोमीटर का। And areas that appear dark on the surface of sun, उसको क्या बोला गया? फोटोस्फीयर। इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, ये छोटी छोटी डेफिनेशंस बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करती हैं। लिखा कि दे अपीयर डार्क। अब ये काला क्यों दिखा? क्योंकि they are cooler than the other part of the sun surface. अब बाकी सन सरफेस से एज कंपेयर टू that ये जहां यहां पे यहां पे यहां पे आपका तापमान ठंडा होगा, क्योंकि लिखा है कि cooler than the other part of the sun surface, और इसको क्या बोला गया? फोटोस्फीयर। क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट आता है कि जो तापमान है सन स्पॉट का इज स्टिल वेरी हॉट। अभी भी इसके पर्सपेक्टिव तो सन स्पॉट का तापमान बहुत हाई है, वो है 6500 डिग्री फ़ारेनहाइट्स। क्लियर?
नेक्स्ट आया कि जो आपका फोटोस्फीयर है, फोटोस्फीयर क्या था कि जो अभी हमने पिक्चर के अंदर देखा, जो अपीयर डार्क कर रहा है सूरज की सतह पे, उसको फोटोस्फीयर बोल दिया। Is a visible surface of the sun from which is emitted, यहां से एमिशन ज्यादा हो रही है, most of the sun's light that reaches the earth directly. Clear? Next लिखा कि दे आर रिलेटिवली कूल। क्यों? क्योंकि they form at areas where magnetic field are particularly strong. Important. Prelim perspective से ये चीज इंपॉर्टेंट है। यहां पे टेम्परेचर क्यों लो हुआ? क्योंकि यहां पे मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा स्ट्रांग है सन स्पॉट पे, फोटोस्फीयर पे। These magnetic fields are strong, ये इतनी ज्यादा स्ट्रांग हैं that they keep some of the heat within the sun from reaching the surface. Clear? यहां पे लिखा they typically consist of dark region. हमने देख लिया काला धब्बा सा लगा हुआ है जिसको हम लोग अम्ब्रा भी बोलते हैं, umbra which is surrounded by a lighter region called the penumbra. Concept पे फोकस करना, मैं सारा क्लियर कर देता हूं। यहां पे ये चीज तो आपके लिए बहुत ज्यादा, ये वाला क्रूशियल रोल है Prelims के लिए, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। अरे माय डियर स्टूडेंट्स, वो जो काला हिस्सा है टिपिकली उसको अम्ब्रा बोल दिया और उसके इर्द गिर्द जो हिस्सा हमें दिखा वो है पेनम्ब्रा। हालांकि ये हमने एनसीईआरटीज के अंदर फोकस किया हुआ है, एक बेसिक डेफिनेशन है ये सनस्पॉट की। नेक्स्ट आया इन एवरी सोलर साइकिल, अब हर एक सोलर साइकिल में the number of sun spots increase and decrease. हम ये फिक्स नहीं बोल सकते, ये कभी तो बढ़ जाएंगे कभी तो घट जाएंगे। क्लियर है यहां तक? इवन आगे फोकस किया कि जो अभी करंट सोलर साइकिल है जो बिगिन हुआ 2008 के अंदर is the solar minimum phase when the number of sun spots and the solar flares is at routine low. ये हालांकि काफी कम थे। अब मैं आपसे एक चीज बोलना चाहूंगा, जो अम्मी मैंने बोला ना कि नम्ब्रा और पेनम्ब्रा, ये मैं आपको एनसीईआरटीज के अंदर भी कवर अप करवाऊंगा। स्टूडेंट्स मैं आपको अभी थोड़ा सा डिस्कस कर देता हूं नेक्स्ट मंथ से, मतलब इस ये जैसे ही हमारा जस्ट अ सेकेंड, जो ये सेशन है यहां पे जो डेफिनेशन दी गई है ना, जो नम्ब्रा एंड पेनम्ब्रा, तो ये चीजें आपको एनसीईआरटीज के अंदर एक बेसिक डेफिनेशन के रूप में देखने को मिल जाएंगी। आप वहां से भी इसका डाटा ले सकते हो नम्ब्रा और पेनम्ब्रा में। क्लियर?
चलें आगे। तो ये है phase when the number of sunspots and the solar flares is at routine low, तो काफी हद तक ही कम थे। नेक्स्ट आया सोलर फ्लेयर्स क्या चीज हैं जो अभी हम तक पढ़ रहे हैं, क्या है? कहते एक मैग्नेटिक फील्ड है, लाइंस नियर द सनस्पॉट, जो सनस्पॉट के इर्द गिर्द जो मैग्नेटिक फील्ड की लाइंस देखिए, जो ओफन सॉरी टेंजल हैं, क्रॉस हैं और रीऑर्गेनाइज रहती हैं, तो they can they can cause a sudden explosion of energy. तो ये एक तरह से एनर्जी को एक्सप्लोड कर देते हैं, जिसको हम बोलते हैं सोलर फ्लेयर। अरे तभी यो तभी तो ये आउटर एटमॉस्फेयर में आ जाती हैं, क्योंकि एकदम से एक्सप्लोजन होता है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। यहां पे लिखा कि the solar flare explosion energy can be equivalent. अब कंसेप्ट है ये इंपॉर्टेंट, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने अभी बोल दिया कि जो आपका सोलर फ्लेयर है वो एनर्जी एक्सप्लोजन है। अरे ठीक है, मान लिया। अरे एनर्जी एक्सप्लोजन तो है, वो किसके इक्विवेलेंट है? वो है लिटिल बॉय के इक्विवेलेंट। अब लिटिल बॉय क्या चीज है? वो एटॉमिक बॉम्ब जो नाम रखा गया था, एटॉमिक बॉम्ब का नाम था लिटिल बॉय, जो गिराया गया था हिरोशिमा पे एंड नागासाकी पे इन 1945 पे in by United States of America के द्वारा। और हमने इसके ऊपर एक और न्यूज पढ़ ली थी, मेरी हैबिट है आपको रिवीजन करवाता रहूंगा, वो थी ब्लैक रेन के नाम से। हाथ से हमने दो से तीन सेशंस पहले ये न्यूज पढ़ी थी, वो फिर से इसका जिक्र हुआ है। ठीक है, इतना पावरफुल रहता है आपका सोलर फ्लेयर, जिसकी एनर्जी लिटिल बॉय से कंपैरिजन आप लोग कर सकते हो, मतलब एटॉमिक बॉम्ब जो हिरोशिमा नागासाकी पे गिराया गया था 1945 में by the USA. Clear students? किसी को कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं डेली बेसिस पे आपके कमेंट्स को चेक कर रहा हूं। और कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो डेली बेसिस पे इसको देख भी रहे हैं और मैं बात कर रहा हूं, गारंटी देता हूं उनको बहुत ज्यादा हेल्पफुल मिलने वाला है आने वाले सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशंस में। सोलर फ्लेयर को ही कंटिन्यू करते हैं। लिखा कि जो सोलर फ्लेयर है वो रिलीज करता है लॉट्स ऑफ रेडिएशन पूरे स्पेस के अंदर, क्योंकि एक्सप्लोजन की पावर आपने कंपैरिजन कर लिया। लिखा कि सोलर फ्लेयर है व्हेन पावरफुल एनफ, जब बहुत पावरफुल होगा, कैन डिसरप्ट सैटेलाइट्स को भी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, उनकी रेडियो ट्रांसमिशंस को भी, धरती को भी, धरती के ऊपर। And more severe ones can cause geomagnetic storms that can damage transformers in the power grid. अब इंपॉर्टेंट है, जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म भी ये प्रोड्यूस कर देगा जो ट्रांसफार्मर के अंदर डैमेज कर देगा। किसको? जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म्स किसको डैमेज कर देंगी? ट्रांसफार्मर के ग्रिड्स को।
लिखा, a geomagnetic storm is a major disturbance of Earth's magnetosphere. Clear? That occur, ये कब अकर करेंगे? जब when there is a very efficient exchange of energy, जब एक दूसरे के बीच में काफी हाई स्तर पर एनर्जी एक्सचेंज की जाएगी, और किसके बीच में? From the solar wind into the space surrounding the earth. Clear? यहां पर आपका सन की बात करें तो कंसेप्ट देखें, जो सूरज की सतह है उसको क्या बोला? क्रोमोस्फीयर, और अंदर के फोटोस्फीयर जहां पे सन स्पॉट है, ये रहा सूरज का कोर। फिर आता है रेडियो एक्टिव जोन, उसके ऊपर आ गया कन्वेक्शन जोन। फिर यहां पे कोरोना क्यों बोल दिया? जहां पे रेडिएशंस आप लोग फील कर सकते हो उसको बोल दिया कोरोना, जिसको बोला गया coronal mass ejections, solar prominence. Clear? लिखा कि CMEs are huge bubbles of radiation, काफी बड़ा बबल होता है रेडिएशंस का, and particles from the sun's corona. अब सूरज के कोरोना से भी पार्टिकल देखने को मिल रहा है यहां पे, बिल्कुल ठीक है, मतलब outermost region of the sun atmosphere, they explode into space at the very high speed when the sun's magnetic field lines suddenly reorganize. Clear है यहां तक? जब एकदम से रीऑर्गेनाइज हो जाएंगी, कहते हैं सम ऑफ द एनर्जी, अब इसमें से कुछ energy and small particle travel down the magnetic field line at the north and south pole into the earth atmosphere. Concept देखें, धरती के नॉर्थ और साउथ पोल के भी प्रॉब्लम है। Even particles, there the particles interact with the gases in atmosphere. जो धरती के एटमॉस्फेयर में गैसेस हैं, ये पार्टिकल उससे भी इंटरेक्ट करते हैं, जिसके कारण beautiful display of light in the sky होती है। क्लियर? जो हम लोग आसमान में देखते हैं, मतलब oxygen give us green and the red light, nitrogen glows blue and purple, again important. यहां पे लिखा the aurora in the earth's northern atmosphere is called auroras borealis और northern lights. Again prelims perspective से ये चीजें इंपॉर्टेंट हैं आप लोगों के लिए। मैं बार बार आपसे बोल रहा हूं, यही चीजें पूछ सकता है आपका यूपीएससी। क्लियर? कहते हैं its southern counterpart is called auroras austral australis और the southern lights. Clear? Southern lights हैं। तो यहां तक किसी कोई डाउट? ओके, अब हमारा नेक्स्ट आता है सोलर साइकिल क्या चीज है। ये बोला गया कि एक सन का एक ह्यूज बॉल है जो इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड हॉट गैसेस से बना हुआ है, जिसके अंदर चार्ज गैसेस मूव करती हैं, और वो अगर मूव करेंगी तभी तो मैग्नेटिक फील्ड बनेगी। Sun's magnetic field goes through a cycle, तो उसको क्या बोल दिया? Solar cycle. हर 11 साल के बाद the sun's magnetic field completely flip, वो फ्लिप करती है, मतलब चेंज करती है हर 11 साल के बाद। मतलब कि जो sun's north and the south pole switches, जो नॉर्थ था साउथ बन जाएगा, साउथ था नॉर्थ बनेगा हर 11 साल के बाद।
Then it take another 11 year for the sun north and south pole to flip back. ये मतलब हर 11 साल के बाद फ्लिप करता रहेगा। कहते the solar cycle affect activity on the surface of the sun such as sunspot, बिल्कुल, which are caused by the sun's magnetic field. As the magnetic field, अब magnetic field change हुई, sunspot बना, so does not amount of the activity on the sun surface. लिखा नेक्स्ट पॉइंट पे, अब एक रास्ता है, one way to track the solar cycle is by counting the number of sunspots. अगर हम लोग सनस्पॉट्स को काउंट कर लें तो हम लोग सोलर साइकिल को भी काउंट कर सकते हैं। कहते the beginning of solar cycle is a solar minimum और when the solar has the least sunspot. Concept important फिर से, ओवर टाइम सोलर की activity number of sunspots increase करेंगे ओवर द, शुरू जब हो जाएगा फिर बड़े बढ़ता जाएगा आपका सनस्पॉट। नेक्स्ट आया middle of the solar cycle is a solar maximum. जब ये मिडल में पहुंच जाएगा तो सनस्पॉट्स मैक्सिमम हो जाते हैं, और when the sun has the most sunspots, बिल्कुल ठीक, अभी बोला कि सनस्पॉट्स मैक्सिमम हो जाएंगे मिडल तक जाते जाते। एज द साइकिल एंड, जब ये खत्म होगा, it fades back to the solar minimum and then a new cycle begin. वो फिर से कम हो जाएंगे, फिर से बढ़ने लग जाएंगे। तो ये कॉन्टिन्यूटी है, फ्लिप है हर 11 साल के बाद। ये फ्लिप को हम लोग काउंट कर सकते हैं कैसे, सनस्पॉट्स को काउंट करके। तो स्टूडेंट्स, मैं आज का सेशन यहीं तक एंड करता हूं। किसी को कोई भी डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखिएगा, और हम लोग इसी तरीके से कॉन्टिन्यूटी में अपने हर एक मंथ के न्यूज को कंप्लीटली कवर अप करते जाएंगे with detailed and explain manner. और मैं आशा करूंगा कि आपको ये वाला सेशन भी काफी बढ़िया लगा होगा। सो प्लीज इसको रेट कीजिए और मैक्सिमम रिव्यू कीजिए। Thank you friends.